हेलो नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप सब लोग उमीद करती हूँ आप लोग बहुत ही अच्छे होंगी दोस्तों आज किस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाली हूँ पंजाब नेशनल बैंक ओफ इंडिया में अधार कार्ड आप लोग कैसे लिंक कर सकते हैं जी हाँ द इसके लिए सबसे पहले आपको किसी एक गूगल ब्राउजर को ओपन कर देना है सर्च बॉक्स में एस एस यूपी लिखकर सर्च बॉक्स पे क्लिक कर दीजेगा आपके समने यहां पर देखने को मिलेगा कुछ इस तरह करके दोस्तों फर्स्ट वाले लिंक पे क्लिक कर दे आपके समने वेलकम टू माई अधार का ऑफिस्यल पोटल यहां पे खुल जायागा ठीक है यहां पर देख सकते हैं अब दोस्तों आपको क्या करना है सबसे पहले आपको यहां पर देखने को मिलेगा चेक अधार बैडिटी का आपसन नीचे में सबसे पहले दोस्तों आप लोगों को यह चेक कर लेना है कि आपके अधार कार्ट में कौन सा मुवाइल नंबर लिख क्योंकि यह जानना बहुत ही जरूरी है ठीक है तो सबसे पहले आप लोगों को चेक कर लेना है यहां पे चेक अधार वैलेडिटी का ओप्सन दिखा है इसके उपर लोग क्लिक कर दिना है यहां पे क्लिक करते ही दोस्तों आपको यहां पे अधार नंबर यहांप सोगा नीचे में बहुत दिना आप प्रोस्टा स्कीब ब्राउजर को ओपन करना है सर्च बॉक्स में आप लोग को लिखना पड़ेगा दोस्तों अधार सीडिंग और उसके बाद पंजाब नेशनल बैंक यहां पर लिखने के बाद आपके सामने आप सेकेंड वाला लिंक आपको देखने के मिलेगा सेकेंड वाले लिंक पर क्लिक क कर देते हैं हमारे सेने यहां पर अधार लिंक करने का यहां पर पेज वे यहां हो जाती है एकाउंट सेच कोड लिखना पहला सबसे पहले दोस्तों आप लोगों को यहां पर अपना अकाउंट नमबर जो आपका जो पांस बुक होगा उसमें नमबर दिया होगा उसको लिखकर कैप्चर कोड को नीचे वाली बॉक्स में देने के बाद कांटिन्यू के बटन पर क्लिक कर देना है दोस्तों सेकेंड आपके समने यहां पर यह तीसरा चेप ओपन होता है दोस्तों यहां पर आपको अधार नंबर को इंटर करना है लिखना जैसे आपको कुछ दिन वेट करना है आपका पंजाब नेशनल बैंक आपका अधार काड लिंक हो जाएगा ठीक है उपीड करती हूं आपको यह वीड कर दीजेगा